इस कहानी की शुरुआत ऑस्कर नाम के एक बौने लड़के से होती है, जो अपनी हवस मिटाने के लिए अपनी नौकरानी से लेकर अपनी पड़ोसी तक को नहीं छोड़ता है और उनको प्रेग्नेंट कर देता है। ये कहानी ऑस्कर के कारनामों से भरी हुई है। तो चलिए देखते हैं ऑस्कर और क्या क्या कारनामे करता है। इस मूवी का नाम है Tin Drum. इसे 1979 में रिलीज किया गया था। इस कहानी की शुरुआत में हम एना नाम की एक औरत को देखते हैं, जो कि अपने खेतों में काम कर रही होती है। तभी वहाँ पर जोसेफ नाम का एक आदमी भागता हुआ आता है और पुलिस से छुपने के लिए वो उसकी मदद मांगता है। तभी एना उसे अपनी गुफा के अंदर छुपा लेती है। जोसेफ इस मौके का फायदा उठा लेता है और वो गुफा के अंदर छुपकर एना का गेम बजाने लगता है। जब पुलिस यहाँ से चली जाती है तब जोसेफ बाहर आता है और इन दोनों की दोस्ती हो जाती है। इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के साथ रहना शुरू कर देते हैं, लेकिन एक दिन पुलिस उसे पकड़ लेती है। इससे पहले कि पुलिस उसे अरेस्ट करती, वो पानी में कूदकर भाग जाता है। जोसेफ के बारे में बहुत सी बातें फेमस हो जाती है। कुछ लोगों का कहना है कि वो पानी में डूबकर मर गया, वहीं कुछ लोग ये कहते हैं कि वो वहाँ से भागकर अमेरिका आ गया और वो यहाँ आकर एक अमीर बिजनेसमैन बन गया और वो यहाँ आकर ऐश कर रहा है। वहीं दूसरी ओर हम लोग एना और उसकी बेटी एग्नस को देखते हैं, जो कि बाजार में सामान बेचकर अपना गुजारा कर रहे हैं। एग्नस अपने कजन जैन से प्यार करती थी, जो कि एक कॉलेज पोस्ट ऑफिस में काम करता है। इसके अलावा एना एक शेफ से भी प्यार करती थी, जो कि एक जर्मन शेफ था। उन तीनों के गपागप कार्यक्रम से ऑस्कर नाम का एक बच्चा पैदा होता है। ऑस्कर पैदा होने के बाद रोता ही रहता है और वो चुप ही नहीं होता। जब उसकी मॉम उससे ये कहती है कि उसके तीन साल का होने के बाद उसकी मॉम उसे एक Tin Drum देगी, तो वो अचानक से रोना बंद कर देता है। अपने तीसरे जन्मदिन पर जब ऑस्कर ने लोगों को शराब पीते हुए और डांस करते हुए देखा, तब वो डिसाइड करता है कि वो कभी बड़ा ही नहीं होगा और अपने इसी काम को पूरा करने के लिए वो सीढ़ियों से कूद जाता है। इसके बाद से अब ऑस्कर हमेशा से तीन साल का ही रह जाता है। वो हमेशा अपने ड्रम को अपने साथ ही रखता है और जब भी कोई उससे उसकी टूटी हुई ड्रम लेने की कोशिश करता है तो वो इतनी जोर से चिल्लाता है कि उसकी आवाज से कांच भी टूट जाते हैं। धीरे धीरे टाइम गुजरता रहता है। अब ऑस्कर छह साल का हो चुका है। ऑस्कर ना ही बड़ा हो रहा था और ना ही वो अपने टूटे हुए ड्रम को अपने से अलग करता था और जब भी उससे कोई उसकी ड्रम छीनने की कोशिश करता तो वो अपनी आवाज से सारे कांच तोड़ देता था। ऑस्कर की इस पावर को देखकर सारे डॉक्टर हैरान थे, लेकिन उसकी मॉम और उसके परिवार को ये जानना था कि ऑस्कर आखिर क्यों बड़ा नहीं हो रहा है। हम लोग देखते हैं कि एग्नस हर थर्सडे को ऑस्कर के साथ शहर जाती थी और वो ऑस्कर को एक दुकान पर छोड़ देती थी। इसके बाद वो जैन के पास जाती थी और वहां जाकर वो जैन के साथ भयंकर घपाघप करती थी। लेकिन एक दिन ऑस्कर को अपनी माँ के इस कांड के बारे में पता चल जाता है। ऐसा करते करते ही कई साल बीत जाते हैं और अब ऑस्कर बारह साल का हो चुका है। एक दिन ऑस्कर अपने मॉम डैड के साथ सर्कस देखने के लिए जाता है, जहां वो कुछ बौने लोगों को परफॉर्म करता हुआ देखता है। उन बौने लोगों को देखकर ऑस्कर के मॉम डैड को ये लगने लगता है कि शायद ऑस्कर भी एक बौना बच्चा है। सर्कस खत्म होने के बाद ऑस्कर बेवरा नाम के एक बौने से मिलता है, जो कि ऑस्कर के इस टैलेंट को देखने के बाद उसे अपने सर्कस में काम करने का ऑफर देता है। लेकिन तभी ऑस्कर के मॉम डैड वहां आ जाते हैं और वो ऑस्कर को अपने साथ ले जाते हैं। इससे कुछ दिनों के बाद हम देखते हैं कि ऑस्कर की माँ ऑस्कर को जिस दुकानदार के पास छोड़कर जाया करती थी, वो दुकानदार भी धीरे धीरे एग्नस से प्यार करने लगा था। वो उसे और ऑस्कर को अपने साथ लंदन चलने के लिए कहता है, लेकिन तभी एग्नस उसे मना कर देती है और वहाँ से चली जाती है। इसके कुछ वक्त बाद एग्नस को ये बात पता चलती है कि वो प्रेग्नेंट है और उसके पेट में जैम का बच्चा है। इस बात से एग्नस बहुत परेशान हो जाती है और अपने इस टेंशन की वजह से वो बहुत सारी मछलियाँ खा जाती है, जो कि उसे खाना बिल्कुल पसंद नहीं था। वहीं उसके पति अल्फ्रेड को इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि एग्नस के पेट में किसका बच्चा है, पर वो एग्नस को सिर्फ खुश देखना चाहता था। लेकिन ऑस्कर के पैदा होने के बाद एग्नस को कभी भी खुशी नहीं हुई, इसीलिए वो अपने इस बच्चे को पैदा करना नहीं चाहती है और बहुत ज्यादा मछलियाँ खाने की वजह से उसे फूड पॉइजनिंग हो जाती है और उसकी मौत हो जाती है। इसके कुछ सालों बाद हम लोग ऑस्कर को देखते हैं जो कि अपनी टूटी हुई ड्रम को ठीक कराना चाहता है। ये कहानी उस दौर की है जब जर्मनी Poland पर हमला करके उसे अपने वश में करने की कोशिश कर रहा था। वहीं पोस्ट ऑफिस में भी पुलिस लोग Poland वासियों पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे। तभी अचानक जर्मन का उन पर हमला हो जाता है। इस हमले में बहुत से लोग मारे जाते हैं, जिनमें से एक जैम भी था। ऑस्कर इस हमले से किसी तरह बच जाता है और वो यहाँ से भाग जाता है। इसके कुछ दिनों बाद हम लोग देखते हैं कि अल्फ्रेड एक 16 साल की लड़की जिसका नाम मारिया है उसे अपनी दुकान में काम करने के लिए रखता है। मारिया दुकान के साथ साथ ऑस्कर का भी ध्यान रखती थी। धीरे धीरे ऑस्कर को मारिया से प्यार होने लगता है। ऑस्कर की उम्र भी मारिया जितनी ही थी, लेकिन मारिया को इस बात पर यकीन नहीं था और वो ऑस्कर को अभी भी बच्चा मानती थी। जब एक रात अल्फ्रेड किसी काम से शहर से बाहर जाता है तब वो मारिया के बेड के पास जाता है और वो एक चूहे की तरह उसके कंबल में घुस जाता है और गपागप शुरू कर देता है। मारिया को भी ऐसा करने में मजा आता है, इसीलिए वो ऑस्कर को नहीं रोकती। धीरे धीरे ऑस्कर उसके और भी करीब आने लगता है, लेकिन अचानक उसे एक दिन ये बात पता चलती है कि मारिया का अफेयर अल्फ्रेड के साथ चल रहा है और मारिया अल्फ्रेड से बहुत प्यार करती थी, लेकिन अल्फ्रेड सिर्फ उसका यूज कर रहा था। मारिया इस बात से बहुत ज्यादा दुखी होती है और वो रोने लगती है। इस मौके का फायदा उठाकर ऑस्कर उसके पास आता है और उसे संभालने की सोचता है, लेकिन मारिया को तभी बहुत गुस्सा आता है और वो ऑस्कर को बौना कहकर उसके पिछवाड़े पर लात मार देती है। कुछ महीनों बाद हम लोग ये देखते हैं कि मारिया अल्फ्रेड के बच्चों की माँ बनने वाली थी और ऑस्कर उस बच्चे को मारना चाहता था, लेकिन मारिया ऐसा होने नहीं देती है। कुछ दिनों बाद मारिया एक लड़के को जन्म देती है। उस बच्चे को देखकर सभी लोग काफी खुश होते हैं, लेकिन ऑस्कर ये सब देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं था, क्योंकि उसे ऐसा लगता था जैसे वो बच्चा उसी का है। वहीं दूसरी ओर हम लोग ऑस्कर के दोस्त डेबरा को देखते हैं, जो कि वर्ल्ड वॉर टू के दौरान नाजी आर्मी में एक बहुत बड़ी पोस्ट पर काम कर रहा था। फिर एक दिन वो ऑस्कर को भी अपनी टीम में आने के लिए बोलता है। ये लोग पेरिस में एक परफॉर्मेंस करने वाले थे। ऑस्कर इन लोगों के साथ मिलकर सारे लोगों को अपना टैलेंट दिखाता है। उनके साथ काम करते हुए उसे अपनी टीम की एक लड़की जिसका नाम रोजमिता है उससे प्यार हो जाता है। अब कई दिन ऐसे बीत जाते हैं। अब ऑस्कर अपने बौने दोस्तों के साथ बहुत खुश था और वो अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जी रहा था और वो जब चाहे जैसा कर सकता था। लेकिन एक दिन अचानक अमेरिकन्स का वहाँ हमला हो जाता है। ऑस्कर की गर्लफ्रेंड रोजमिता इस हमले में मारी जाती है। उस हादसे के बाद ऑस्कर अपने घर वापस आ जाता है। यहाँ आकर वो मारिया के तीन साल के बेटे को एक वैसा ही ड्रम गिफ्ट करता है जैसा कि उसे अपने तीन साल की उम्र में मिला था। लेकिन मारिया ऑस्कर के यहाँ आने से बिल्कुल भी खुश नहीं थी, पर अल्फ्रेड अपने बेटे के यहाँ वापस आने से बहुत खुश था।
अल्फ्रेड अपने बेटे को उन लोगों से छुपा के रखता है जो कि ऑस्कर को हॉस्पिटल ले जाकर उसका इलाज करना चाहते थे, क्योंकि अल्फ्रेड को ऐसा कभी नहीं लगता था कि ऑस्कर आम लोगों से अलग है। शहर की हालत धीरे धीरे बिगड़ने लगती है, इसीलिए डर के मारे अल्फ्रेड अपनी पड़ोसी लीना और अपने बेटे ऑस्कर को बेसमेंट में छुपा कर रखता है। इसके साथ अल्फ्रेड को अपने नाजी होने के बाद भी छुपाने पड़ती थी, लेकिन एक दिन अचानक रशियन सिपाही उनके घर पर घुस जाते हैं और वो अल्फ्रेड के सामने ही लीना के साथ जबरदस्ती करने लगते हैं। वहीं अल्फ्रेड को नाजी सिपाही होने की बात छुपाने के लिए ऑस्कर उसे एक कॉइन देता है जिस पर नाजी होने की बात लिखी हुई थी। तभी अल्फ्रेड तभी अल्फ्रेड उस कॉइन को निगल लेता है। फिर वो कॉइन जाकर अल्फ्रेड के गले में अटक जाती है और यहीं पर अल्फ्रेड की मौत हो जाती है। अगली सुबह मारियस नाम का एक आदमी अल्फ्रेड की दुकान पर आता है और अब वो उस दुकान का नया मालिक था। दुकान को अपने कब्जे में करने के बाद मारियल अल्फ्रेड का फ्यूनरल कर देता है, क्योंकि उसने हाल ही में अपनी पत्नी और बच्चों को खोया था और वो जानता था कि किसी अपने को खोना कैसा लगता है। अल्फ्रेड के मरने के बाद ऑस्कर को भी ये बात समझ में आ जाती है कि अब उसका इस दुनिया में कोई नहीं है। फिर इसके बाद ऑस्कर फिर से ये बात डिसाइड करता है कि अब वो बड़ा होगा। इसके बाद ऑस्कर अपने ड्रम को भी अल्फ्रेड के साथ दफना देता है, लेकिन फिर कहीं अचानक से एक पत्थर आता है और वो सीधा जाकर ऑस्कर के सर पर लगता है, जिसकी वजह से ऑस्कर वहीं पर बेहोश हो जाता है। यहीं पर एक आदमी इन लोगों को बताता है कि ऑस्कर अब अचानक से बड़ा होने लगा है। मूवी की लास्ट सीन में हम लोग ये देखते हैं कि एना को छोड़कर शहर के सारे लोग इस शहर को छोड़कर जा रहे हैं, जहां ऑस्कर को पता चलता है कि उसकी चिल्लाने की शक्ति अब जा चुकी है और लास्ट में एना वहीं पर रह जाती है, जहां से इस कहानी की शुरुआत हुई थी और यहीं पर ये मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में। Thanks for watching.